आज हम आपको एक कहानी बताने जा रहे हैं एक स्टोरी बताने जा रहे हैं जो हकीकत पर मबनी है ये वाक्या 28 बरस कबल 25 जनवरी 1993 की सुबा को पेश आया था एक मसला शक्स गाड़ियों के पीछे से बरामत हुआ और फारेंग शुरू कर देता है चंद ही लम्हों में C.I.A. के दो एहलकार हलाक और तीन जखमी हो जाते हैं लेकिन गाड़ी में मुझूद तीन खवातीन को खराश तक नहीं आती हमले के बाद ये शक्स अपनी गाड़ी में स्वार होकर फरार हो जाता है अब हम आपको बताएंगे के वो शक्स कौन था और उसने C.I.A. के हैड़कोर्टर के बाहर C.I.A. के एहलकारों पर क्यूं फारेंग की थी अमरीका पर 9.11 के हमले से 8 साल कबर यानि सन 1993 में अमरीका की इंतजामिया पर ये उस वक्त का सबसे बड़ा हमला कहा जाता है मकामी पुलस, FBI और C.I.A. उस केस की तहकीकात में शामल हो जाते हैं और अब्तदाई तहकीकात की बन्याद ये थी के ये हमला किसी का जाती फेल था या देश्चत गर्दी की मुनजब कारवाई थी तहकीकात करने वालों को जाएवगुवा से 10 गोलियों के खोल और बगएर चली गोली मिलती है जिससे ये नतीज़ा अखस किया जाता है कि हमला आवर की मंदूग जाम हो चुकी थी इसलिए एक गोली चलना सकी हमले में मेफोज रहने वाली खोटीन की मदद से हमला आवर का खाका त्यार किया गया था और खबारत में उसकी तश्कीर की गई थी आम शहरीयों से मालुमात के हसूल के लिए एक फून लैन भी वकफ कर दी गई थी जाए वकुगा से मिलने वाली गोलियों के खोल से ये मलू हुआ कि उस हमले में एक के 47 यानि कलाशन कोफ इस्तमाल की गई थी और उसके साथ फिंगर प्रिंट का पता लगा लिया गया था लेकिन मुल्जम का कोई रिकार्ड सरकारी सताबर मजूद नहीं था उस केस की तहकीकात के लिए एफबी आई की जानब से एजेंट ब्रेडली गैरिट को मकरर किया गया एफबी आई के एजेंट गैरिट में अपने केस पर निवस्टिकेशन शुरू कर दी और सबसे पहले उसने जानने की ये कोशिच की के वरजिनिया और आसपास की रियासत में एक साल के अंदर कितनी कलाशन कोफ फरोखत हुई अब्तदाई तोर पर उसकार कार्ट तलब कर लिया गया एफबी आई को मुलूम हुआ के उस सरसे में एक हजार के करीब कलाशन कोफ फरोखत हुई थी जिन मेंसे एक कलाशन कोफ हमले से तीन रोज कबल खरीदी गई थी और खरीदार का नाम था एमल कांसी एफबी आई के एज़ंट एमल कांसी के रूम पर पहुँचे तो उसके रूमेट से मुलाकात हुई जो के पाकस्तानी था उस शक्स ने उन्हें बताया के एमल किसी दूसरे शक्स की वसादत से उनका रूमेट बना था FBI के अजन्ट ब्रेडली गेरिट जिसको मैं अभी सिर्फ गेरिट कहूंगा अपनी वीडियो में उसने कमरे की तलाशी लेना शुरू कर दी और तलाशी के दुरान और कलाशन कोफ की गोलियों से बढ़ा हुआ एक मैगजीन भी परामद हुआ मजीर तलाशी के दुरान सुफे के नीचे से एक पलास्टर बैग में लिप्टी हुई कलाशन कोफ भी मिल गई एमल कांसी के रूमेट ने उससले से लाइलमी का जहार किया और पारकिंग में मजूद गाड़ी की जिस से FBI को ये तस्दीर करने में मदद मिली के हमलावर एमल कांसी ही है जो हमले के फौरण बाद पाकस्तान फरार हो चुका है दोस्तों आप हम आपको तफसीलन बताएंगे के एमल कांसी कौन था एमल कांसी का पूरा नाम एमल खान कांसी था स्कूल और शिनाफ्टी कार्ड के रिकार्ड में उनका नाम मीर एमल खान कांसी दर्ज था लेकिन अपने नाम के बारेक से वो बलोच नहीं बलके पठान थे एमल कांसी ने इतिदाई तिलीन ग्रामर स्कूल कोईटा से हसल की थी जबके गौर्मन्ट डिगरी कालेज कोईटा से ग्रेजुएशन के बाद वो लोचसान यूनिवेस्टी से इंगलेश लिटरेचर में मास्टर की डिगरी हसल कर चुके थे और स्वाल ये भी है इंगलेश लिटरेचर में मास्टर डिगरी हसल करने वाले ने क्यूं एफबी आई के दफ्तर के सामने एफबी आई के एहलकारों पर फाइरिंग की थी चलें बिना वक्त गवाए बढ़ते हैं वीडियो की जानब एमल कांसी का तलक पश्टून कॉम्परस्ट सियासी गराने था उतके वालत पश्टून कॉम्परस्ट रहनमा गफार खान और अबदल समाद खान के साथी भी रहे थे एमल कांसी जमाने तालब इलमी से पश्टून कॉम्परस्ट सियासित की जानब माईल था युनिवस्टी में दाखले कुछ रसे बाद ही वो अवामी नैशनल पार्टी की तुलबा तन्जीन पश्टून स्टूडन्ट्स प्रेडरीशन से वाबस्ता भी हो गया था एमल कांसी एक खुशहाल गुराने से तलक रखता था इसलिए उसका दिल और दस्तरखान वसी था वो अकसर अपने क्लास फैलोज को ना सिर्फ ल्याकत बार कुटा में वाकिया अपने होटल पर खाना खलाथा बल्कि वो कुटा के दूसरे बड़े होटलों में भी अपने दोस्तों को ले जाता और उन्हें खाना खलाता होटल हो या यनियुरिस्टी की कंटीम बिलकी एदाइगी में कोई भी एहमल कांशी से बाजी नहीं ले जा सकता था एहमल कांशी कालेज और यनियुरूस्टी के दिनों में जमोलोरीय झिजो की बहालि और रियोस्टी पालिसियों के खलाफ इतिजाज में भी शरीक होते रहते थे एमल कांसी 1991 में अमरीका आगे थे यहां उनका एक दोस्त अमरीका का मुस्तकिल रहशी था जो वर्जीनिया में रहता था उनके यहां आने का मकसद अमरीका को देखना था और वो विजड विज़े पर आये थे और अपने साथ कुछ पैसे भी लाए थे और फिर उन्होंने सोचा था कि कुछ बिजनस यहां पर कर लें एमल ने अमरीका में सियासी पना की भी दरखास दे रखी थी लेकिन उनको ये पनाहा मिली नहीं थी जैसा कि अमरीका में आने वाले लोगों की वीजे की मुद्द अक्सर खत्म हो जाती है तो वो वर्क परमट के लिए पनाहगजीन की हसियत से दरखास दे सकते हैं उन्होंने पनाहगजीन के स्टेटस को सिर्फ इसी मकसद के लिए अपनाया और उसके दर परदा उनका कोई और मकसद नहीं था अपनीगा में क्याम के दराण आहमल कानसी ने कोरियर कॉमपोनी समयत मुद्द नौयत की मलाजमतें की थी उनके सथ काम करने वाले लाजमीन का कहना था एक वो सबस्द मेहनत वाला काम पसंद नहीं करते थे और आहमल कानसी के रूमेर्ट का कहना था तो उसके बाद वो कहां गे CIA हेड़कौर्टर पर हमले के अगले रोज ही MLKC अमरीका से पाकस्तान रुआना हो गे दूसरी तरफ FBI एजन्ट ब्रेडली गेरिट पाकस्तान आये और उन्होंने MLKC के खांदान से मुलाकात की यह लेकिन खांदालवा ने कहा के वो आखरी दफ़ा जन्वरी में MLKC से मिले थे और उन्हें इस वाकिया के बारे में सिर्फ CNN की रपोर्ट से पता चला है एजन्ट ब्रेडली गेरिट के मताबक MLKC हमले के दूसरे रोज ही अमरीका से पाकस्तान आये और फिर अफगानस्तान चले गे जहां कुछ अलाकों में उन दिनों तालबान की हकूमत थी और MLKC अफगानस्तान के सुबा कंदार और सुबा जाहल के दारहल हकूमत कलाद के अलाकों में रहे और उन्हें कुछ अर्सा घजनी के अलाके में भी गजारा था वो पिश्टूनों से थे मिलते थे लेकर अर्बों के साथ उनका राप्दा नहीं था हाँ वो कहते हैं कि एक बार असामा बिन लादन से उनकी मुलाकात हुई थी जिसके बारे में उनका कहना था वो उन्हें नहीं जानते थे कंदार में कई लोग एक शक्स से मिल रहे थे और वो भी आगे बड़े और उनसे स्लाम दौा की तो पता चला वो असामा बिन लादन है सी आई ए ने एमल कांसी की गरिफतारी पर 20 लाख डालर का अनाम मकरर कर दिया और सी आई ए के अजेंट एक मकामी कलरक ने कराची में मुझूद अमरीकी स्वारत खाने से राप्ता किया और बताया कि उन्हें मलूम है कि अमरीका को एमल कांसी की तलाश है और मुझे मलूम है वो कहा है हम उसको एक मकसूस मकाम पर ला सकते हैं मगर उसके लिए रकम दरकार होगी और फिर CIA एजन्ट गेरिट ने जल्दी फ़ानस्तान के चंद कुबाइली सरब्राहों से राप्ता किया और उन्होंने एमल कांसी की तस्वीर और एक गलास जिसको एमल कांसी ने इस्तमाल किया था फ़ानस्तान में फिंगर प्रिंट समेद अमरीका बजवाया जहां फान्ज एक टेस्ट में तस्वीक हुई कि ये उन्गलियों के निशान एमल कांसी के ही है CIA स्टेशन चीफ, रेजिनल स्क्यूर्टी अफसर, स्टेट डपार्टमेंट और FBI ने पकसन हकूमत के साथ बातचीच शुरू कर दी उन दिनों पकसन में नुआश श्रीफ की हकूमत थी साथ ही साथ CIA, FBI पकसन की इंटेलिजन्स ISI से राप्ते में थी FBI एजेंट गैरिट अपना हेलिकेप्टर और त्यारा लेकर पकसन आए थे गैरिट ने मुखबरों से बात की तो तब उनने कहा कि वो डेरा गाजी खान में एक होटल पर उसे लेकर आएंगे और उसके बाद FBI अपनी कारवाई कर सकती है एमल कांसी के दोस्तों ने उनने कहा कि हम एक बिजनस डील करने के लिए डेरा गाजी खान जा रहे हैं और हमें इंग्लिश औगरा ज्यादा नहीं आती जबके इस बिजनस की तमाम रकम की एदाएगी फगानस्तान में होगी तो आप पड़े लिखे हैं उर्दू भी जानते हैं और हमें आपर ब्रोसा है इसलिए आप हमारे साथ चलें एमल कांसी ने अपने दोस्तों की बात पर यकीन किया और पंदरा जून उन्यूस तानुए की रात को वो डेरा गाजी खान आ गए डेरा गाजी खान के उस होटल में एबियाई के एजेंट ब्रेड़ी गेरट ने एक पहले से ही जिसूस इंटर करवाया हुआ था जो वहां की खबर दे रहा था फिर एबियाई के एहल कारों ने शलवार कमीज पहनी और वो होटल की तरफ उरवाना हो गए जिसूस के मताबग एमल कांसी होटल की तीसी मंजल के कमरा नमबर 317 यानि के 317 में मुझूद थे जबके होटल का मरकजी दरवाजा खुला हुआ था और गाड़ भी नहीं थे एबियाई एजेंट ब्रैडली गैरिट जब होटल के दाखली दरवाजे पर पहुंचे तो वो अंदर से बंद था उन्हें दरवाजे पर दस्तर दी गाड़ आया तो एबियाई के एजेंटों ने गाड़ पर कावबू पा लिया और फिर वो उपर की मंजल की तरफ रवाना हो गे और उन्हें ने मतलूबा दरवाजा 317 रूम का बजाया और कहा के नमाज का वकत हो गया है एक दो बार दस्तर के बार दरवाजा खुला तो एजेंट्स अंदर दाखल हुए और वहाँ पर मजूद मुश्तिबा शक्स को चित कर लिया उस शक्स में मजामत की और कुछ खराशे आई उसके दोनों हट कड़ियों से बांदिये गए और मुँ में कपड़ा ठोंस दिया गया जेंट ड्रेली गैरिट के मताबक शकलो सूरत में ये मुश्तबा शक्स एमल कांसी ही था जिसके बाद उसके इंगठे पर सियाही लगाई गई और पेपर पर लगाया मेगनिफाई ग्लास से उसके फिंगर प्रिंट का मिशादा किया गया जिसके बाद तस्दीक होगी कि ये ही आईमल कांसी है उसके बाद अजेंट ब्रैडली गेरिट ने एमल कांसी के हाथ बांद दिये साथ पर कपड़ा डाग दिया और उसको एक गाड़ी में स्वार कर दिया जो निस्व गंटे चलती रही जिसके बाद वो अपने तियारे में स्वार हुए और ये तियारा आईएसाई के जनरल का था जो इस मिशन के लिए इस्तमाल किया जा रहा था और फिर वो रावल पिंडी पहुंच गे लेकर पाकिस्तान के खुफिया जनसी आईएसाई ने कहा क्या मुलक नहीं छोड़ सकते जिसकी वड़ा से उन्हें वहां दो रोज रुकना पड़ा फिर दो रोज के बाद सदर कलिंटन और वजीर खारजा मैडलन हल ब्राइट की अपनी पाकिसानी हम मरस्बों से बात हुई और उन्हें जाने दे दिया एमल कांसी ने इन्वस्टिकेशन के दुरान ये भी बताया कि वो काफी दिन सोचते रहे कि वो सी आईए के हेड़कौर्टर पर फायरे करे या इसराइली सफारत खाने पर हमला करे लेकिन पिर उन्होंने सी यए हेड़कौर्टर का ही इन्तखाब किया क्यूंकि सी यए के हकाम जब भी बाहर निकलते हैं या गूंपिर रहे हते हैं तो मसलां नहीं होते उनके पाद वस्टला नहीं हुईता एमल कांसी ने इन्वर्स्टिकेशन के जरीए बताया कि उन्होंने CIA के हेड़कॉर्टर पर क्यों हमला किया वो कहते हैं अमरीकी त्यारों ने अराग पर हमला किया था और उन्हें CIA की मुस्लिम मौमालक में मदाखलत पसंद नहीं थी एमल कांसी मश्र के वस्ता में अमरीका की हाज़ा प्लीसियों खास्तोर पर इस्राइली नौज प्लीसी के खलाब थे जो उनके मताबब मुसल्मानों और फसलतीनियों के खलाब थी एमल कांसी की गिरिफतारी पर दूसी तरफ पाकिसान की शायर कराची में 13 नौबर 99 को यूनियन टेकसास पेट्रॉलियन के चार अमरीकी मलाजमीन को कराची में फैरंग करके भी हलाग कर दिया गया था जिसे पुलस ने उस वकत टारगट किलिंग कराद दिया था एमल कांसी पर केस चला और उन्हें 14 नौबर 2002 को जहर का इंजक्शन लगा कर सजाय मौत दे दी गई सजाय मौत पर अमल दरामत होने से पहले उनके दो बाईयों और एक पेश अमाम ने आखरी मुलाकात की थी एमल कांसी की कोड़ा में नमाजे जनाजा में लोगों की एक बड़ी तदाब में शिर्क की थी एमल कांसी की गिरफतारी और अमरीका मुन्तिकली के एक खलाफ लहोर हाई कॉर्ट में उस वकत एक दरखास भी जेरे समाद थी क्योंकि उस वकत वजीर अजम मिया नौाज श्रीफ थे और पंजाब के वजीर अला शेह बाज श्रीफ थे शुक्रिया शुक्रिया